नमस्कार, आप देख रहे हैं Good Morning TV और मैं हूँ आपके साथ कंचन। रीवा जिले में लगातार आ रहे मौसम में बदलाव ने किसानों की चिंता बढ़ा दी है। इस समय मौसम में कभी धूप आ जाती है तो कभी बारिश होने लगती है। आने वाले कुछ दिनों में बारिश की संभावना बनी हुई है, जिसकी वजह से दलहनी और तिलहनी फसलों के साथ साथ आम के बोर को भी प्रभावित कर सकता है। साथ ही कीटों का प्रकोप भी बढ़ सकता है। रीवा जिले में लगातार मौसम में बदलाव आ रहा है, जिसने किसानों की चिंता बढ़ा दी है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो आने वाले कुछ दिनों में इस तरह के बदलाव दिखते रहेंगे और बारिश की संभावना बनी रहेगी। अगर हल्की फुल्की बारिश हुई तो फसलों को कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन अगर तेज बारिश के साथ ओले गिरते हैं तो दलहनी और तिलहनी फसलों के साथ आम के बोर प्रभावित हो सकते हैं, जिससे किसानों को नुकसान है। यही वजह है कि मौसम के इस बदलाव ने किसानों की चिंता बढ़ा दी है। अगर मौसम में हो रहे बदलाव के चलते तेज बारिश होती है तो चना, सरसों, अलसी और आम को नुकसान हो सकता है। ऐसे में किसान भाइयों को चाहिए कि जिन किसानों ने सही समय में अलसी की बुआई की है और वो कटाई के लिए तैयार हो गई है तो उसकी कटाई कर लें, क्योंकि अगर बारिश के साथ ओले गिरते हैं तो फसल को नुकसान हो सकता है। और अगर चने की फसल थोड़ी बड़ी हो गई है तो उसमें एक दिक्कत आ सकती है कि फसल लेट जाएगी। मौसम के बदलाव का असर आम के पेड़ों में भी ज़्यादा देखने को मिलेगा। आम में बोर आ चुकी है, ऐसे में अगर ज़ोरदार बारिश होती है और ओले गिरते हैं तो आम के बोर खराब हो जाएंगे और झड़ने लगेंगे, जिससे आम में किसानों को काफ़ी नुकसान होगा। ऐसे में किसानों को चाहिए कि जो इसके लिए ज़रूरी दवा है उसका स्प्रे इसमें करवा दें, जिससे फूल झड़ने की दिक्कत दूर हो जाएगी।
अभी दो तीन दिन का मौसम ऐसा है आगे चल के कि हल्की बारिश होने की संभावना दिखाई दे रही है मौसम की जानकारी के हिसाब से। तो मैं किसानों को सलाह दूँगी कि आप जल्दी से जल्दी क्या करें, अगर आपका दो फसल जैसे तैयार हो चुका है, चने में तो क्या है कि अभी घेंटियाँ बन रही हैं, तो अगर मान लीजिए आपकी चने की फसल ज़्यादा बढ़वार ले ली है, अगर ज़्यादा बढ़वार उसमें हो गया तो थोड़ा सा दिक्कत उसमें ये आएगा कि चने की फसल आपकी लेट जाएगी, क्योंकि ज़्यादा बढ़वार होता है और जब बारिश गिरती है तो क्या होता है, फसलें हमारी लेट जाती हैं। तो इसलिए क्या होगा कि थोड़ा दिक्कत आपको ये दिखेगी कि चना जो है आपका लेट गया है, खेत में पड़ गया है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, उससे नुकसान नहीं होगा ज़्यादा। और घेंटियाँ भी बन रही हैं, अगर पक आपका चना भी ऐसा है कि दाना पूरी तरह पड़ चुका है तो हो सकता है अगर पत्थर पड़े तो दिक्कत है, वैसे तो ज़्यादा बारिश नहीं है, हल्की बारिश हो तो जितनी बारिश हो उतनी फसल को नुकसान नहीं होना चाहिए।
और आम के जो बौर आ गए हैं।
देखिए, आम के बौर हैं, आम का एक करेक्टर भी है कि उसमें क्या होता है, जितने आप बौर देखते हैं आम में आम में उतने फल नहीं लग पाते, मतलब जितने नंबर ऑफ फ्लावर्स उसमें रहते हैं, जितने फूल आते हैं उसमें कभी फल नहीं लगते हैं। उसका रीज़न ये होता है कि आम में क्या होता है, इसकी जो बौर होती हैं वो झड़ने लगती हैं, ठीक है। अब जैसे पानी गिरेगा तो पानी गिर गिर रहा है, गिरेगा तो क्या होगा कि उसमें कुछ इंसेक्ट पेस्ट भी लगेंगे और आपकी जो फसल है, मतलब जो फल फूल हैं वो भी झड़ने लगेंगे। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके आपकी बौर झड़ रही है, उसके लिए प्लानोफिक्स करके एक दवाई आती है, आपको मार्केट में अल्फ़ा नेफ्थलिक एसिटिक एसिड के नाम से मिल जाएगी। इसकी पाँच एमएल मात्रा प्रति पंप के हिसाब से आप उसमें अगर स्प्रे करवा देते हैं तो आपकी फसल में जो फूल झड़ने की समस्या आती है, जैसे फल कम मात्रा में बनते हैं, जैसे किसान का ये रहता है, हमेशा ये दिक्कत रहती है कि बहुत ज़्यादा फूल आते हैं लेकिन जब फल लगने की बात आती है तो फल की मात्रा बहुत कम रहती है, तो ये दिक्कत जो आपको आती है वो दिक्कत नहीं आएगी उसमें। तो जो ये मौसम में चेंजेस आ रहे हैं इसके कारण से क्या होगा, कीटों का प्रकोप जो होगा फसल में बढ़ेगा, तो आपको उस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है। और अगर ऐसी कोई दिक्कत आती है तो आप तुरंत से तुरंत दवाई।
हाँ, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हैं कि इस समय के मौसम में कुछ चेंजेज आ रहे हैं और आगे कभी धूप आ जाती है तो कभी बारिश आ जाती है। इस समय के मौसम को देखते हुए इस समय जो अगले हफ्ते आने वाले हफ्ते हफ्ते का तापमान रहेगा वो 27 से 29 डिग्री सेल्सियस मैक्सिमम रहेगा और मिनिमम जो तापमान रहने की अनुमान है वो आपका 12 से 17 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का अनुमान है। और हवा की दिशा सामान्य से कुछ ज़्यादा चलने के अनुमान है, जैसे कि 12 से 15 किलोमीटर प्रति घंटे की दर से और तथा छः और सात को तीन एम बारिश होने का अनुमान है, जिससे कि ये दलहनी और तिलहनी फसलों के साथ साथ एक आम के एक प्रोडक्शन को भी प्रभावित कर सकता है। आम ऐसे दलहनी फसलों में ये जो आपका पुष्पावस्था चली इसमें परागण बारिश से झड़ सकते हैं और आगे आने वाले समय में इससे प्रोडक्शन कम हो सकता है। और जैसे कि मैंगो में भी इससे पुष्प झड़ झड़ जाएंगे बारिश से और इससे जो जो प्रोडक्शन होगा काफ़ी नुकसान होगा। जैसे कि चने में इस समय देख रहे हैं इल्ली का प्रकोप इस समय ज़्यादा हो रहा है, तो इससे इल्ली के प्रकोप के लिए बारिश के बाद मैं कहता हूँ इमामेक्टिन बेंजोइड छः ग्राम पर एक टंकी मतलब पंद्रह लीटर पानी में घोलकर आप छिड़काव कर सकते हैं। इससे चने के का प्रोडक्शन आप ज़्यादा मतलब हो सकता है, मतलब इल्ली का खत्म हो सकती है।
कौन कौन सी फसलों को नुकसान हो सकता है इसमें?
इस इस फ़सलों में जैसे कि आपका हो गया चना हो गया मेन का और सरसों हो गया और आपके ये आम हो गया, इन फ़सलों से आपको नुकसान मतलब हो सकता है। चना का और दलहनी तिलहनी फ़सलों में ज़्यादा नुकसान होगा, मेन चना हो गया, अलसी हो गया आपका, इन फ़सलों में।
इसमें ऐसा है कि जब मौसम परिवर्तित होता है, जल गिरता है या ओला गिरते हैं तो आम के फ़सल को भी नुकसान होता है, दलहनी फ़सल को नुकसान होता है, कीट लगते हैं। और जैसे राई है, राई में माहुर लगती है, अलसी में अलसी का फूल मारा जाता है, गेहूँ में जब बादल तड़कता है और चमक होती है तो उससे गेहूँ का फूल मारा जाता है। इसी प्रकार से किसानों को सब प्रकार के नुकसान हो हो रहा है। तो उस समय पकी हुई फ़सल को भारी नुकसान हो रहा है। जैसे दलहनी है, चना है, मसूर है, अलसी है, राई है, इन, इनके दाने जो है काले पड़ जाते हैं, किसी मूल्य के नहीं रह जाते। इसी प्रकार के सब प्रकार की हानि।
इस खबर में फ़िलहाल इतना ही, लेकिन खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, इसलिए बने रहिए Good Morning TV के साथ। नमस्कार। Good Morning TV Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Uttar Pradesh में दैनिक समाचार पत्र गुड मॉर्निंग का ऑफिशियल चैनल है। खबरों में बने रहने के लिए यूट्यूब में सब्सक्राइब करिए Good Morning TV को और ताज़ा खबरों और स्पेशल रिपोर्ट सबसे पहले जानने के लिए बेल आइकॉन को दबाइए।